हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे a revenge tragedy by John Webster the White Devil. इससे पहले भी हमने एक और रिवेंज ट्रेजिडी ही है, वो भी द डचेस ऑफ माल्फी, जो जॉन वेबस्टर ने ही लिखी है। तो ये भी डिस्कस करेंगे, अच्छे से डिस्कस करेंगे, समझाने की आपको कोशिश करूँगी अच्छे से। तो शुरू करते हैं thewhitedevilbyjohnwebster। ये एक रिवेंज ट्रेजिडी है, ये भी 5 एक्ट में लिखी गई ट्रेजिडी है और ये परफॉर्म भी और पब्लिश्ड भी 1612 में करवाई गई है। और ये हिस्टोरिकल इवेंट है जो इटली में ड्यूरिंग 1680 में हुआ था, उस पे बेस्ड ये एक वर्क है। तो ये मैं बता देती हूँ कि हुआ क्या है। शुरू में, अ, जो लोडोविको है, ये एक इटालियन काउंट है, उसको बैनिश्ड कर दिया गया है। बैनिश्ड वो एक, उसने कोई मर्डर कर दिया है, इसलिए उसको बैनिश्ड कर दिया गया है। उसके दो फ्रेंड हैं गैस्पेरो एंड एंटोनेली। तो ये दो फ्रेंड हैं, वो उसको बोलते हैं कि तू, अ, कोई बात नहीं है, हम तेरे साथ हैं, तो तेरे को मतलब ये सारा जो केस है इसके सा-, बाहर निकालने के लिए मैं ते-, हम तेरी पूरी मदद करेंगे। तो ये रही एक साइड पे बात। अब तक ये, अ, ये जो करेक्टर्स हैं इनको अब थोड़े से टाइम के लिए भूल जाइए। आगे हम देखते हैं वाइट डेविल के और करेक्टर्स हैं। ये करेक्टर हैं, सबसे पहला करेक्टर है ब्रेशियानो जो ड्यूक है। तो ये ड्यूक है, तो इसकी वाइफ है, शादीशुदा है, यानी कि इसकी वाइफ है ईसाबेला। तो इसका सन है, उसके सन का नेम है गायो, अ, गायोवनी। तो ये छोटा होता है और ये ईसाबेला का ब्रदर होता है फ्रांसिस्को। तो ये लोडोविको होता है, ये वही करेक्टर जिसके बारे में हमने बात की है। और इसके साथ जो, दो जो इसके फ्रेंड हैं गैस्पेरो एंड एंटोनली, तो ये फ्रेंड्स हैं। और एक आगे और करेक्टर्स हैं जैसे विटोरिया। विटोरिया भी एक अच्छी फैमिली से, नोबल फैमिली से ही बिलोंग करती है और ये भी शादीशुदा है और इसके हस्बैंड का नेम है कैमिलियो। और एक है फ्लेमिनो। फ्लेमिनो ब्रदर है विटोरिया का और ये एक सेक्रेटरी भी का भी वर्क कर रहा है ब्रेशानियो के पास, यानी कि ड्यूक के पास। तो मोंटेंसिलो है, ये अंकल है विटोरिया का। तो शुरू करते हैं करेक्ट, अपना प्ले समरीज की। तो होता क्या है कि जो ब्रिशानो है और विटोरिया दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, चाहे ये दोनों शादीशुदा हैं मगर फिर भी ये दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। तो ये बात बिल्कुल भी, ये सेक्रेटरी का काम भी तो करता है ना, मैंने बताया ही है आपको, जो इस विटोरिया का ब्रदर है। तो क्या है, ये ब्रिशानियो बोलता है तो हमारी यानी कि विटोरिया की और मेरी दोनों की सीक्रेट एक मीटिंग ऑर्गेनाइज कर तो वो अपॉइंट कर देता है इनकी मीटिंग। मगर जब इस सीक्रेट मीटिंग का सबका कचरा हो जाता है, क्योंकि इसकी जो मदर होती है विटोरिया की, वो आ जाती है और वो बहुत फ्लेमिनो को ही गालियाँ देती है कि तू अब अपनी बहन को शादीशुदा होने के बाद भी एक गैर मर्द से मिलवा रहा है तो ये गलत है। तो उनकी ये मतलब गलत जो सीक्रेट मीटिंग थी वो सारी चौपट हो जाती है। तो उसके बाद हम जाते हैं करेक्टर ये फ्रांसिस्को जो ब्रदर है ईसाबेला का। ये अपनी बहनोई को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता, ओके। और जो ईसाबेला भी है वो ईसाबेला को पता है कि जो इसके हस्बैंड है वो किसी और विटोरिया नाम की लड़की के साथ गलत है। तो ये फ्रांसिस्को ये बहुत मतलब गुस्सा करता है कि वो चाहता है ये विटोरिया विटोरिया को मतलब मार दिया जाए। मगर इससे पहले जो क्या है ब्रिशानियो ब्रिशानियो हो और फ्लैमिनो को ये ऑर्डर देता है कि तू ये दोनों को ईसाबेला और कैमिलो को मरवा दे, यानी कि इन दोनों को मरवा दिया जाता है और इनको अलग अलग तरीके से मरवाया जाता है ताकि किसी को शक ना हो, ठीक है। तो इनके मरवाने के बाद सारा शक विटोरिया के ऊपर जाता है। तो विटोरिया को सारे ही भला बुरा कहते हैं, उसका अंकल भी, और जे तो ये जो इसाबेला का ब्रदर है इसको तो और मौका मिल गया है ना, तो और ये इसको और मौका मिल, ये बहुत गलत बोलता है, ये इसी को बोलता है और ये और भी इसका मतलब इसको गलत दिखाना चाहता है ब्रिशानियों ब्रिशानियों के नज़रों में। तो ये एक फेक लव लेटर देता है, इसको पहुंचाता है इसके पास, विटोरिया के पास, और ये लेटर किसी न किसी तरह से वो जो ड्यूक है इसके पास भेजना चाहता है और उसको मिल जाता है। और ये सब कुछ देखकर वो उसको एक प्रोस्टिट्यूट तक भी बोल देता है। मगर विटोरिया की साथ ये जो लड़ाई है ये इसको वो हैंडल कर लेती है और इसके बाद ये दोनों भाग जाते हैं, शादी कर लेते हैं दोनों, ड्यूक और विटोरिया दोनों शादी कर लेते हैं। तो इसके बाद क्या होता है, फिर एंट्री होती है लोडोविको की। ये इसके बारे में हमने पहले डिस्कस किया था ना, ये बैनिश्ड कर दिया था और इसकी जो आ, आ, मतलब इसको जो सज़ा मिली थी वो उसकी कम कर दी गई है और इसको रिहा कर दिया गया है। और ये भी सीक्रेट लवर था ईसाबेला का, ईसाबेला को से ये प्यार करता था। अब ये सुन कर के ईसाबेला का तो कत्ल हो गया है, मर गई है, इसका मर्डर हो गया है, तो ये भी रिवेंज लेना चाहता है भाई।
तो क्या है जी लोडोविको और इसका ये जो गैस्पेरो है, ये फ्रेंड और ये एक फ्रांसिस्को, ये यानी कि इसाबेला का ब्रदर, तीनों जाते हैं किसको ढूँढने, ये ड्यू को ढूँढने ताकि ये रिवेंज ले सकें, बदला ले सकें, इसको मार सकें। तो तीनों जाते हैं तो ये वहाँ पे इसको, इनको मार देते हैं, इसको, इनको मार देते हैं, ठीक है, इसको मार देते हैं। तो भेस बदल कर जाते हैं मगर ये तीनों, ठीक है, ये इसको इनके मारने के बाद जो विटोरिया है, विटोरिया को भी अब उसका भाई फ्लेमिनो ले आता है। तो फ्लेमिनो को भी ऐसा लगता है कि ये जो सारी फसाद की जड़ मेरी बहन ही है, विटोरिया ही है। तो ये क्या करता है, ये चाहता है, ये एक प्लान बनाता है और वो बोलता है कि मैं तो इस ज़िंदगी से इतना तंग आ चुका हूँ ना, मैं अपने आप को मार देना चाहता हूँ और मैं तुझे मार देना चाहता हूँ। हम दोनों ऐसे करते हैं, हम तो आत्महत्या कर लेते हैं, सुसाइड कर लेते हैं, है ना। तो ये बोलता है ये, ठीक है। तो इससे, ठीक है, ये बोलता है उससे, ये फ्लेमिनो बोलता है विटोरिया से। मगर विटोरिया क्या हो, क्या बोलती है, विटोरिया को ये एक बंदूक देता है, यानी कि एक पिस्टल देता है, जिसको बोलता है ये तू मेरे को आ, मतलब मारना, पहले मेरे को मार फिर तू अपने आप को मार लेना, ये ऐसे हम मर जाएँगे, ठीक है। तो ऐसे हम मर जाएँगे तीनों दोनों, ठीक है। मगर जब विटोरिया है इसको तो मारती है, ये गोली मारती है, तो ये उसके बाद ये अपने को गोली नहीं मारती। तो ये उसके बाद थोड़े समय के बाद फ्लेमिनो वापस खड़ा हो जाता है और वो बताता है मैं तुझे चेक ही करना चाहता था, इसमें तो नकली गोली थी। तो ये होता है। और इस, ये एक और सब प्लॉट है, ये भी मैं आपको बता देती हूँ। ये जो फ्लेमिनो है और विटोरिया का एक और ब्रदर भी है, इसका भी थोड़ा सा रोल है इस प्ले में, वो है ये है मार्सेलो, मार्सेलो ये वाला करेक्टर है। तो ये वाला करेक्टर है ये, और ये एक मेड सर्वेंट भी है इनके घर में, जैंच, जैंच और ये, ये जैंच और जो फ्लेमिनो है जो विटोरिया का ये ब्रदर है, और ये दोनों का अफेयर समझ लो आप, ये दोनों का आपस में अफेयर है। ये लड़ाई हो जाती है जैंच के कारण लड़ाई हो जाती है फ्लेमिनो और इसके जो दूसरा भाई है विटोरिया का मार्सेलो के बीच में, और जिसमें फ्लेमिनो इस झगड़े में अपने ये जो भाई है मार्सेलो इसको ये मार देता है, मार्सेलो को मार देता है। तो ये जब ये पिस्टल वाला सीन हो रहा होता है ना, जब ये बोल रहा होता है वो फिर उसको गालियाँ देता है, अपनी सिस्टर को बोलता है तो।
बहुत सही हम बर्बाद हुए हैं, ये वो है ना, ये बोलता है, सब कुछ बोलता है विटोरिया को। तो उसी समय पे ही ये तीनों होते हैं इस सीन में, विटोरिया होती है, फ्लैमिनो होते हैं और जैंच होती है, तीनों होते हैं। तो उस समय आता है लोडोविको आता है और कुछ तीखा सा चुभोकर ये इन तीनों को मार देता है, यानी कि तीनों मर जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, ये ये क्या होता है और इसको मतलब ये मार देता है और इसको पकड़ के जेल में डाल दिया जाता है और इसको बहुत टॉर्चर किया जाता है। This is the play the white devil. और उसके बाद क्या होता है, ये जो उसका सन है ना, सन, ये बनता है ड्यूक। ये थी बस स्टोरी। ये बहुत लाशें ही लाशें हैं, रिवेंज है, कोई किससे बदला लेना चाहता है और कैसे बदला लेना चाहता है। तो बदले में क्या है, एक दूसरे को मारते हैं, मार देते हैं। This is a revenge tragedy the white devil. I hope आपको नरेशन समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप without any hesitation comment box में पूछ सकते हो। आई मैं आपको उसका आंसर डेफिनेटली दूंगी। Thank you for listening my voice, giving your precious time to me.